So hey guys this is our brother Hrithik Meghwani welcome back to Able Jobs YouTube channel guys आज हम लोग बात करने वाले हैं Amazon voice process job role से रिलेटेड ए टू जेड बातें। आज हम लोग जानेंगे गाइस क्या आपका जॉब रोल रहेगा, क्या बेसिक एलिजिबिलिटी होगी, यहाँ पे हायरिंग प्रोसेस क्या होगा। एंड गाइस लास्ट में हम लोग बात करेंगे इंटरव्यू क्वेश्चंस के बारे में, जो कि आपको काफ़ी हेल्प करेंगे इस जॉब के इंटरव्यू को क्रैक करने के लिए। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले गाइस हम लोग थोड़ा अमेजॉन के बारे में जान लेते हैं। तो guys Amazon world's largest online retailer है। यहाँ पे हम लोग बात करें गाइस तो काफ़ी अलग अलग इंडस्ट्री में लोग फोकस करते हैं, जैसे कि ई कॉमर्स हो गया, क्लाउड कंप्यूटिंग हो गया, डिजिटल स्ट्रीमिंग हो गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया, काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स में लोग डील करते हैं। यहाँ पे गाइस बात करें तो one of the top five big companies में इसको गिना जाता है। अमेजॉन की थोड़ी और बात करें गाइस तो 1994 में इस कंपनी को बनाया गया था। स्टार्टिंग में लोग बुक्स वगैरह सेल किया करते थे। आज के टाइम पे बात करें गाइस तो लगभग सारी चीज़ें हमको अमेजॉन पे देखने को मिल जाती हैं। यहाँ पे गाइस बात करते हैं Amazon voice process job role के बारे में। तो बेसिकली यहाँ पे कस्टमर की काफ़ी सारी क्वेरीज होती हैं, काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स होती है, जो कि वाया कॉल के थ्रू आप उनकी क्वेरीज को आंसर कर रहे होते हैं। कोई भी प्रोडक्ट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है तो आप उनको सारी चीज़ें यहाँ पे प्रोवाइड कर रहे होते हैं। यहाँ पे गाइस बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, तो आप ग्रेजुएट होना ज़रूरी है। यहाँ पे अफेक्टिव कम्युनिकेशन स्किल्स होनी चाहिए, क्योंकि गाइस आपको कस्टमर से लगातार बात करना होता है। नेक्स्ट हम लोग बात करें गाइस तो यहाँ पे आपकी एक्सेलेंट कमांड होनी चाहिए हिंदी एंड इंग्लिश में फ्लुएंसी के साथ। और बात करें गाइस तो यहाँ पे आप फ्लेक्सिबल होने चाहिए twenty four into seven work environment में काम करने के लिए। सो गाइस ये इसकी कुछ बेसिक एलिजिबिलिटी थी। सैलरी की बात करें गाइस तो जो टिपिकल अमेजॉन में सैलरी दी जाती है वो twenty two thousand three hundred के आसपास होती है पर मंथ के हिसाब से। यहाँ पे हम लोग बात करें तो वॉइस प्रोसेस में गाइस ये सैलरी आपकी वेरी करती है। मैं आपको रेंज बता देता हूँ सेवनटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड से लेके twenty four thousand five hundred per month तक। तो गाइस ये कुछ इसकी सैलरी है। यहाँ पे हम लोग बात करें गाइस हायरिंग प्रोसेस की, तो बेसिकली यहाँ पे तीन राउंड हमको देखने को मिलते हैं। पहला आपका इंट्रोडक्शन राउंड होता है, जिसमें आपके साथ फिफ्टीन और कैंडिडेट्स होते हैं एक रूम में, जहाँ पे आपको एक मॉडरेटर दिया जाता है। एंड बेसिकली आपको पाँच मिनट दिए जाते हैं बात करने के लिए, आप कुछ भी बात कर सकते हैं इंग्लिश में। इसी दौरान आपके सीवी को यहाँ पे मॉडरेटर चेक करता है। सेकंड जो राउंड होता है गाइस वो बेसिकली ऑनलाइन टेस्ट होता है आपका, जिसमें आपकी बेसिक इंग्लिश को चेक किया जाता है एंड यहाँ पे आपकी टाइपिंग स्पीड को भी देखा जाता है, क्योंकि कई बार आपको कुछ ईमेल्स को यहाँ पे रिस्पॉन्ड करना पड़ता है टाइप करके, तो यहाँ पे आपकी टाइपिंग स्किल्स को भी देखा जाता है। लास्ट जो राउंड आता है गाइस वो होता है एचआर राउंड। बेसिकली ये वन ऑन वन इंटरव्यू होता है। यहाँ पे एचआर आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछते हैं, ठीक है, आपकी सीवी को अच्छे से चेक करते हैं, आपको कस्टमर का एक रोल प्ले करने को भी बोला जा सकता है। यहाँ पे गाइस एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है कि customer support इंपॉर्टेंट क्यों है। तो गाइस इसको हम एक सिंपल लाइन में आंसर दे सकते हैं कि ये सेल्स को बूस्ट करता है, लेकिन गाइस इसके कई और रीजंस भी होते हैं। जैसे कस्टमर को अगर कोई भी क्वेरी या फिर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो उनकी क्वेरीज एंड प्रॉब्लम को यहाँ पे सॉल्व करने के लिए customer support इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसी के साथ गाइस customer support होने से एक कंपनी एंड कस्टमर के बीच में एक अच्छी लॉयल्टी बनी रहती है। इसी के साथ गाइस एक अच्छा कस्टमर प्रोवाइड करने से यहाँ पे वर्ड ऑफ माउथ पब्लिसिटी भी काफ़ी ज़्यादा होती है। अगर एक कस्टमर सेटिस्फाइड है, वो कंपनी से खुश है, तो वो बाकी लोगों को भी यहाँ पे बताता है।
तो गाइस इसीलिए customer support काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब गाइस बात करते हैं interview questions के बारे में जो कि इंटरव्यू के दौरान आपसे पूछे जा सकते हैं। किसी भी इंटरव्यू में जाने से पहले आपको कुछ ऐसे interview questions हैं जिनके लिए आपको प्रिपेयर करना पड़ता है। ये गाइस सबसे बड़ी गलती करते हैं ज़्यादातर लोग कि किसी भी इंटरव्यू में जा रहे हैं तो वो लोग प्रिपरेशन नहीं करते हैं। अगर आप पहले से थोड़ी बहुत प्रिपरेशन करेंगे तो आपके चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं उस इंटरव्यू को क्रैक करने के लिए। तो गाइस मैं कुछ आपको बेसिक क्वेश्चंस बता रहा हूँ जो कि ज़्यादातर इंटरव्यू में आपसे पूछे जा सकते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि टेल मी अबाउट योरसेल्फ। तो बेसिकली आप अपने आप को इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप अपनी क्वालिफिकेशंस बता सकते हैं, हॉबीज़ बता सकते हैं, अपने इंटरेस्ट के बारे में यहाँ पे बात कर सकते हैं। बेसिकली इंटरव्यूअर को आपके आंसर से कोई लेना देना नहीं होता है, वो ये देखते हैं कि आप कितने कॉन्फिडेंट हैं, आप कितने पैशनेट हैं इस जॉब को लेके। तो ये बेसिक चीज़ें इंटरव्यूअर आपके अंदर देखने की कोशिश करते हैं। इसी के साथ जैसे अगर आप रिसेंटली ग्रेजुएट हुए तो आप यहाँ पे बता सकते हैं कि मैं इस इस कॉलेज से ग्रेजुएट हुआ हूँ एंड मैंने इस फील्ड में अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट की है। यहाँ पे गाइस अगर आप दो तीन साल काम किए किसी कंपनी में एंड आपका थोड़ा बहुत बैकग्राउंड है सेल्स को लेके, तो आप ये भी चीज़ें यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं कि यहाँ पे मैंने दो से तीन साल इस कंपनी में काम किया है एंड मेरा सेल्स को लेके ये ये बैकग्राउंड रहा है। यहाँ पे गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे पूछा जा सकता है, why are you applying for this position. तो यहाँ पे आपको कुछ स्पेसिफिक चीज़ों के बारे में बताना पड़ेगा जो कि आप अपनी जॉब सर्च में ढूंढ रहे हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट बात करते हैं। यहाँ पे गाइस ऑलरेडी सारी चीज़ें हमने इंटरव्यूअर को बता दी हैं, हमने ये बताया कि हम कैसी जॉब ढूंढ रहे हैं, ठीक है, हम इस जॉब के लिए क्यों इंटरेस्टेड हैं। लास्ट में गाइज आप एक लाइन ऐड कर सकते हैं, it seems like an opportunity to build the specific skills I want to be learning in my career while working in the industry I am most interested in. काफ़ी इंपैक्ट क्रिएट करती है line. Next question guys interviewer आपसे पूछ सकते हैं, why do you want to work at Amazon. तो गाइज यहाँ पे आपको कुछ अमेजॉन के प्रोडक्ट्स को मेंशन करना पड़ता है, कुछ सर्विसेज के बारे में बात करना पड़ता है जो कि आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग लगती हैं। तो आपको कुछ ऐसी स्पेसिफिक चीज़ों के बारे में बताना पड़ेगा, ठीक है। आपको सबसे पहले तो गाइस रिसर्च करनी पड़ेगी अमेजॉन के बारे में, आपको देखना पड़ेगा अमेजॉन में क्या-क्या चीज़ें हैं, ठीक है, प्रोडक्ट्स कैसे हैं, सर्विसेज कैसी है, क्या-क्या चीज़ों पे काम करता है, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए एंड कुछ स्पेसिफिक चीज़ों को पकड़ के आपको इंटरव्यूअर को आंसर देना होता है। यहाँ पे गाइस आपकी स्ट्रेंथ भी पूछी जा सकती है, तो मैं आपको कुछ स्ट्रेंथ बता देता हूँ, ये आप मेंशन कर सकते हैं, जैसे dedication, positive attitude, creativity, leadership, determination, ये कुछ स्ट्रेंथ्स हैं। स्ट्रेंथ के साथ साथ गाइस यहाँ पे वीकनेस भी पूछी जा सकती है, ठीक है। तो आपको कुछ इस तरीके से आंसर देना होता है कि यहाँ पे आपके हायर होने के चांसेस कम नहीं हो, बल्कि ये ये शो करे कि आप कितने सेल्फ अवेयर हैं। जैसे ये आंसर दे सकते हैं कि आप टू डिटेल ओरिएंटेड हैं, ठीक है, आप किसी भी चीज़ को काफ़ी बारीकी से करते हैं जो कि कई बार अच्छा नहीं होता है। सेकंड आप ये बता सकते हैं सेल्फ क्रिटिसिज्म, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो कि आप आंसर दे सकते हैं। नेक्स्ट गाइज वो आपसे ये पूछ सकते हैं कि आपको कंपनी के बारे में क्या पता है, ठीक है, what do you know about the company. तो गाइस यहाँ पे आपको रिसर्च काफ़ी अच्छी तरीके से करनी होगी, ठीक है। आपको अमेजॉन के बारे में सारी चीज़ें पता होनी चाहिए, क्या सर्विसेज हैं, क्या प्रोडक्ट्स हैं, किस तरीके से मॉडल काम करता है इनका, ई कॉमर्स में कैसे चीज़ें काम करती है, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। क्योंकि कई बार लोग यार रिसर्च करके नहीं जाते हैं, जिसके कारण उनका इंटरव्यू अच्छा नहीं जाता है, ठीक है, जिसके कारण उनको जॉब नहीं मिलती है। तो आप जो भी कंपनी में अप्लाई कर रहे हैं, किसी भी कंपनी में, आप पहले उसके बारे में रिसर्च कीजिए अच्छे से। यहाँ पे गाइस एक और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, जैसे tell the story of the last time you had to apologise to someone. यहाँ पे इंटरव्यूअर ये जानना चाहता है कि आप क्या अपनी मिस्टेक्स को एडमिट करते हैं, ठीक है, क्या आप टीम प्लेयर हैं, ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो कि इंटरव्यूअर आपसे जानना चाहता है। तो आपने लास्ट टाइम किसी को अपोलोजाइज़ किया हो तो आप स्टोरी यहाँ पे बता सकते हैं इंटरव्यूअर को। तो कुछ ऐसी चीज़ें गाइस पूछी जाती हैं आपके इंटरव्यू के दौरान। सो गाइस नेक्स्ट टाइम अगर आप किसी इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो ये कुछ बेसिक चीज़ें आप ध्यान में रखिए। ये कुछ इंटरव्यू क्वेश्चंस हैं जो कि आपको काफ़ी हेल्प करेंगे इंटरव्यू को क्रैक करने में। एंड गाइस अगर आप और थोड़ी प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप हमारा एबल जॉब एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें आपको काफ़ी सारे फ्री कोर्सेज वगैरह देखने को मिल जाते हैं जो कि आपको काफ़ी हेल्प करेंगे किसी भी इंटरव्यू को आसानी से क्रैक करने में। तो गाइस डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, आप डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। सो गाइस ये था आज का वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Stay safe, peace out.